सब्जी मंडी में जा रहे हैं वो भी विना मास्क लगाया अब सवाल यहाँ पर यह उड़ता है कि इस तरह से कुरुना से जंग हम कैसे जीतेंगे और इतनी संख्या में लोग इखटा कैसे हो गए जबकि चप्पे चप्पे पर पुलिस बलतैनाथ है हमारे समवादता हमीरप भी नहीं लगाया हुआ था क्या को जानकारी है आपको बताने हैं पूरा मामला मुस्कुरा बत्वारे से थानाचेत के अंतरगत का है जहां पर प्रधान के होते हुए भी सभी सभी लोग बराबार निकल लाए और पर पर नजर ही नहीं आ रहा है और लोगों को बताया जा इसलिए इस तरह के लापर वाही नजर आ रही है शिलू और ग्राम प्रधान की मौजूद्गी में ये सारी चीज़े हो रही है तो वहां का जो इस्थानिय प्रिशासन है क्या उसे कुछ भी अंदाजा नहीं कि हो क्या रहा है वहां पर जी मैं आपको बता रहा है कि वहां मतलब ऐसा कुछ वह सोच ही नहीं रहे हैं शिलू क्या मीडिया की तरफ से जानकारी देने की कोशिश की गई है इस तानिय प्रिशासन को जी मैं आप जानकारी उनको पहुंचाएगी है जिसे उन्होंने का अब इनको कड़ी कारवाई की जाएगी शिलू ये भी जानकारी कि आज चो तस्वीरे सामने आई हैं वो सिर्फ आज की तस्वीरे हैं या हर रोज यहां पर इसी तरह से बाजार लगता है और हर सब्टा इसी तरह का मार्केट लगता है लेकिन किसी को कानू कान तक भनक नहीं है कैसे संभव है शिलू शिलू इस बीड में क्या कोई मास्क लगाए कोई भी नजर आया था क्यूंकि जब जहां तक हम देख पा रहे हैं किसी के पास कोई मास्क नहीं है सोशल डिस्टेंसिंग के धज्जिया जम कर उड़ाई जा रही है क्या लोगों को जानकारी नहीं है कि देश में किस तरह का माहल है किस महामारी के दौर से हम गुज़र रहे हैं अब जानकारी लेकिन कोई लगाहाथा ही नहीं पत्र और उनको अगर जादा मोग कहते हैं तो उसके वाल उनको समझ में ही नहीं आता है जिमार्ट से लगाएं और ना कोई सोशल डिस्टेंस न भी उसमें नजर नहीं आ रही है जानकारी हम तक पहुशाने के लिए अब गाजियाबाद से हमारे समबादता प्रदीप निश्रा इस समय फोन लाइन पर नमारे साथ जानकारी है